हेलो स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशंस। ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशंस पढ़ने के लिए आ, हमें प्रिंसिपल सॉल्यूशन, जनरल सॉल्यूशन सीखने पड़ेंगे, ठीक है। और मैं आपको ये भी बात बता दूं कि हम आगे जाके चाहे कैलकुलस हो चाहे कहीं भी हो, आ, इस पार्ट के बिना हमारी ट्रिग्नोमेट्री अधूरी है, ठीक है जी। अब बात करते हैं कि ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशंस होती ही क्या। जैसे x square plus two x plus one, ये एक एल्जेब्रिक इक्वेशन है, ठीक है। इसी तरह से sine square x plus one, मान लीजिए कुछ भी, इज अ ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन जिसमें ट्रिग्नोमेट्रिक रेशोज यूज होती हैं। इसका सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है principal solutions and general solutions. Example लेते हैं एक। मैं कहता हूं कि sine theta is equal to one upon root two. मैं आपसे पूछूंगा कि थीटा की क्या वैल्यू है, आप टेंथ में करके आए हैं, आप बोलेंगे कि सर थीटा 45 डिग्रीज है, या फिर क्योंकि हम प्लस वन में हैं तो या फिर पाई बाय फोर है, कुछ भी बोल सकते हैं आप, ठीक है, ओके। फिर मैं आपसे पूछूंगा कि is it the only value, एक और स्टूडेंट इंटेलिजेंट खड़ा होगा तो नहीं सर, अगर साइन 45 ये है तो हम ये भी तो लिख सकते हैं कि साइन 180 माइनस 45 और sine pi minus theta, second quadrant sine positive, बिल्कुल ठीक बात है, तो थ्री पाई बाय फोर भी हो गया साइन। तो इसका मतलब क्या है कि थीटा जो है वो पाई बाय फोर भी हो सकता है, pi minus pi by four भी हो सकता है, two pi plus pi by four, two pi मतलब अगर ऐसे करूं तो यहां से घूम के एंटी क्लॉकवाइज यहां पे आया, ठीक है, तो यहीं पे आ गया, फिर pi by four first quadrant, लेकिन थीटा तो बदल गया ना, यहाँ पे एट और वन एक नाइन पाई बाय फोर आ गया, ठीक है। सो ऐसे हो सकता है। सो यहां से हम फिर यहां पे चले जाएंगे तो टू पाई था, three pi minus pi by four हो जाएगा, तो three pi minus pi by four, बारह माइनस एक ग्यारह पाई बाय फोर हो जाएगा, ठीक है। तो एक थीटा है उसकी कितनी सारी वैल्यूज आ रही हैं हमारे पास, आप समझ रहे हैं इस बात को। अब मैं आपको एक बात बताता हूं, जो प्रिंसिपल सॉल्यूशंस होते हैं वो हमेशा वो हमेशा क्या करते हैं, वो जीरो से छोटे या जीरो के इक्वल और जीरो से बड़े या जीरो के इक्वल और टू पाई से छोटे या टू पाई के इक्वल होते हैं। I hope you get it now. ठीक है, तो आपको पता चल रही होगी ये बात, कोई दिक्कत नहीं है। क्यों ऐसा होता है वो बात भी समझ लेते हैं। आप ये देखिए कि कोई भी trigonometric angle, angle with ratio, मैंने आपको समझाया है कि ऑल साइड्स या all schools after school to college, तो यहाँ ऑल ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज पॉजिटिव, यहाँ सिर्फ साइन और कोसीकेंट पॉजिटिव, यहाँ पे टैन और कॉट पॉजिटिव, यहाँ पे कॉस और सीकेंट पॉजिटिव। ठीक है, तो आप ये देखिए कि इसको बनाया ही इस तरह से गया है कि किन्हीं दो क्वाड्रेंट्स में हर एक trigonometric ratio with any angle वो पॉजिटिव आती है और दो, अ, क्वाड्रेंट्स में any trigonometric ratio with any angle negative आती है। ठीक है जी, I hope ये चीज क्लियर है आपको। ओके, अब हम आगे बात करते हैं कि प्रिंसिपल सॉल्यूशंस होते क्या हैं। लेकिन उनसे बात करने से पहले, प्रिंसिपल सॉल्यूशन से बात करने से पहले मैं आपको एक इंपॉर्टेंट चीज के बारे में जानकारी देना चाहूंगा। वो जानकारी क्या है कि हमें हमेशा इवन मल्टीपल ऑफ एंगल्स उठाने हैं। अब इवन मैं बता के आया हूं, ऑड क्या होते हैं, pi by two into one, three pi by two या pi by two into three, ये ऑड नंबर्स हैं ना, तो ये ऑड मल्टीपल्स हैं। इवन क्या है, pi by two into zero, फिर pi by two into two, फिर pi by two into two pi, ये सारे ऑड हैं। आप देखिए ये जीरो आ जाएगा, ये पाई आ जाएगा और ये टू पाई आ जाएगा। तो कहने का मतलब क्या है, कहने का मतलब ये है कि हमें जितने भी एंगल्स को कंसिडर करना है, those all should be in the multiples of two pi. ठीक है, अ, पाई इवन मल्टीपल होने चाहिए। तो अब आप ये देखिए कि ये जीरो है, जीरो प्लस या माइनस, पाई है प्लस या माइनस, और टू पाई है तो प्लस या माइनस, तो प्लस तो फिर फर्स्ट क्वाड्रेंट में ही आ जाएगा, तो मैं सिर्फ माइनस की बात करता हूं। तो मैंने किसी भी क्वाड्रेंट में जाना है, किसी भी ट्रिग्नोमेट्रिक रेशो के साथ जाना है, मुझे ये चीजों का ध्यान होना चाहिए। अच्छा, अब वो ध्यान आएगा कैसे, वो भी देखते हैं, बात को करते हैं जी कि वो क्या होगा।
देखिए बच्चों, मैं बात कर रहा हूं प्रिंसिपल सॉल्यूशंस की, ठीक है। एग्जाम्पल नंबर 18 करते हैं, इससे बहुत ज्यादा क्लैरिटी आएगी हमारे पास। तो उन्होंने लिखा है कि sine x is equal to root three by two, ये उन्होंने हमें बोला है। बहुत अच्छी बात है जी। उसने बोला है इसके प्रिंसिपल सॉल्यूशंस ढूंढ दो। तो ये साइन मुझे पता है, ये मन में सोचना आपने, फर्स्ट क्वाड्रेंट में और सेकंड क्वाड्रेंट में ये पॉजिटिव होता है, ठीक है। तो मैं साइन की वैल्यूज लिखता हूं, ध्यान से देखिएगा कि मैं आपको बड़ी अच्छी अच्छी बातें बताऊंगा। यहां पे, यहां पे sine x is equal to sine, ये 60 होता है तो पाई बाय थ्री आ गया, और sine x is equal to sine pi minus pi by three आ जाएगा, ये भी हो गया, ठीक है जी। तो कहने का मतलब क्या है कि x is equal to pi by three और टू पाई बाय थ्री आ जाएगा, ठीक है। ऑलवेज रिमेंबर, जो छोटा एंगल होता है उसे अल्फा लेते हैं और जो बड़ा एंगल होता है उसे बीटा लेते हैं, ठीक है। I hope ये क्लियर हो गई। ये मैंने आपको कुछ एक्स्ट्रा बताया है जिसका आगे जाके यूज होगा, लेकिन जो प्रिंसिपल सॉल्यूशंस होते हैं वो यही सिर्फ दो होते हैं और हर बार दो ही आएंगे, डिपेंडिंग अपॉन कि क्या हमें ट्रिग्नोमेट्रिक रेशो दी है। इसीलिए मैंने आपको बताया था कि जो प्रिंसिपल सॉल्यूशंस होते हैं वो हमेशा किस में वेरी करते हैं, जीरो और टू पाई के बीच में ही वेरी करते हैं। They can not go beyond that. I hope that is clear to you. Principal solution तो आपको आ गया समझ। इसके ऊपर मैं एक और एग्जाम्पल करूंगा, एग्जाम्पल नंबर 19। लेकिन उससे पहले मैं आपको एक और बात बता दूं कि जब सिर्फ थीटा की बात होती है, सिर्फ थीटा की, तो क्या होता है वो प्रिंसिपल सॉल्यूशन। जब हम बात करते हैं रोटेशंस की कि कितनी रोटेशंस ली गई, ठीक है। अगर मान लीजिए मैं आपको बोलता कि लेट से, अ, अपना 1020 डिग्री एंगल है 1020, तो ये आप 2 पाई प्लस आप ये देखिए हमारे पास, अ, क्या आ जाएगा 300 डिग्रीज, ठीक है, 2 pi plus 2 pi minus pi by 3, ठीक है। तो ये आ जाएगा, अ, 4 पाई माइनस पाई बाय 3। ये सिर्फ समझाने के लिए है आपको, मैं वैसे ही कर रहा हूं। यहाँ पे 11 पाई बाय 3 आ जाएगा। 11 पाई बाय 3 का मतलब क्या है, रोटेशन बनाते हैं, ठीक है। वैसे ही 2 पाई प्लस 300 डिग्रीज है, तो देख, देखिए एंटी क्लॉकवाइज चला क्योंकि पॉजिटिव एंगल है, एक रोटेशन टू, अ, 2 पाई, ठीक है, ये टू पाई आ गया ना 360 डिग्री, तो यहाँ से फिर मुझे 300 डिग्री चलना पड़ेगा। 300 डिग्री मैं यहाँ पे कहीं आ गया, और सॉरी यहाँ पे कहीं, तो ये ठीक है 300 डिग्री, ये 270 है, उससे 30 क्रॉस आ गया, तो थर्ड क्वाड, फोर्थ क्वाड्रेंट मेरे पास हो गया। तो जब कहने का मतलब ये है कि ये मोर देन वन रोटेशन है, तो जब मोर रोटेशंस आनी शुरू हो जाती हैं और मोर देन वन रोटेशंस हम आ, देखते हैं, या मोर देन वन हो लेस देन वन हो, लेकिन जब हम रोटेशंस को कंसिडर करना शुरू कर देते हैं तो वो क्या होता है, वो होता है जनरल सॉल्यूशन। वो यूज कैसे होंगी वो अभी देखते हैं, ठीक है। और इसमें फिर वो नंबर ऑफ रोटेशंस डिनोट होती हैं एन से। अब इसमें सारी बातें क्या हैं वो चलिए अगले पेज पर चलते हैं और सीखते हैं। ये देखिएगा एग्जाम्पल नंबर 19 करते हैं, पहले प्रिंसिपल सॉल्यूशंस की चीजों को खत्म कर लेते हैं और उसके बाद ही हम जनरल सॉल्यूशन को पकड़ेंगे। एग्जाम्पल नंबर 19, तो tan x is equal to minus one upon root three, तो tan x is equal to minus tan one upon root three यानी थर्टी डिग्री पाई बाय सिक्स आ गया। अब मुझे ये देखना है कि tan नेगेटिव कौन से क्वाड्रेंट में है। tan दो क्वाड्रेंट्स में नेगेटिव होता है, सेकंड क्वाड्रेंट और फोर्थ क्वाड्रेंट, इन्हीं में नेगेटिव होता है ना। तो अब आप ये देखिए कि मैं इसको इस तरह से भी लिख सकता हूं और tan minus pi by six, ठीक है, ये रूल आपको पता होने चाहिए 3.3 के। ओके, अब आप ये देखिए कि ये माइनस पाई बाय सिक्स है और मुझे सेकंड क्वाड्रेंट में जाना है। मैंने आपको पहले ही बताया था पाई माइनस और पाई प्लस, क्योंकि सेकंड नेगेटिव है इसलिए मुझे सेकंड क्वाड्रेंट में जाना पड़ेगा, इसलिए पाई नेगेटिव करना पड़ेगा। तो tan x is equal to tan pi minus pi by six आएगा, ठीक है। तो क्या आ जाएगा, sine tan x is equal to tan five pi by six आ जाएगा। और या फिर सेकंड क्वाड्रेंट था या फिर फोर्थ क्वाड्रेंट है, और tan x is equal to tan two pi minus pi by six, ठीक है। तो tan x आ जाएगा ग्यारह tan eleven pi by six आ जाएगा। सो x क्या आ जाएगा, इलेवन पाई बाय सिक्स आ जाएगा। समझ आइए आपको बात। अब आप ये देखिए कि प्रिंसिपल सॉल्यूशन मेरे पास क्या हो गए, देयरफॉर प्रिंसिपल सॉल्यूशंस मेरे पास क्या हो गए, five pi by six और इलेवन पाई बाय सिक्स। और ये अल्फा बीटा मैं आपको बता रहा हूं कि हमें यूज करने होंगे ये, ठीक है। सो अब हम बात करेंगे जनरल सॉल्यूशंस की। ये I hope आपको क्लियर हो गया होगा कि ये नेगेटिव था तो दो क्वाड्रेंट्स में नेगेटिव है, तो कौन से दो क्वाड्रेंट्स हैं थीटा के लिए, ठीक है। एक सेकंड था और एक फोर्थ था। ये एंगल सेकंड क्वाड्रेंट में लाई करता है, ये फोर्थ क्वाड्रेंट में लाई करता है। I hope that is clear to you. अब मैं करूंगा जनरल सॉल्यूशंस। इसको थोड़ा सा ध्यान से आप देखिएगा कि जनरल सॉल्यूशन क्या होते हैं। देखिए, हमें दो चीजों को कंफ्यूज नहीं करना है। पहले हमने प्रिंसिपल सॉल्यूशन की बात की तो पूरी रोटेशन की बात की जो कि टू पाई होता है, ठीक है। अब हम कर रहे हैं जनरल सॉल्यूशन की बात। तो जनरल सॉल्यूशन में मैं एग्जांपल लेता हूं, मान लीजिए sine x is equal to zero degree है, तो मैं आपसे पूछता हूं कि साइन एक्स जीरो डिग्री पे कब होता है? आप बोलेंगे कि सर जीरो की जो वैल्यू होती है साइन जीरो पे होती है, therefore x is equal to zero degree आ गया। ओके, अब आप इस जीरो डिग्री तो आ गया, लेकिन अगर कोई स्टूडेंट उठ के खड़ा हो जाता है, कहता सर साइन पाई भी, भी तो इसकी वैल्यू जीरो होती है, तो इसका मतलब x की वैल्यू जो है वो पाई भी आनी चाहिए, जो कि बिल्कुल लॉजिकल बात है। फिर स्टूडेंट एक और कहेगा कि टू पाई पे भी आनी चाहिए, फिर थ्री पाई पे भी आनी चाहिए। आप सब पे देखिएगा जीरो आ रही है वैल्यू। तो इसको कहने का मतलब क्या है? इसको कहने का मतलब ये है कि अगर मैं जनरल सॉल्यूशन की बात करूं, जब ये जीरो डिग्री के इक्वल हो तो ये हो जाएगा n pi, where n belongs to integers, ठीक है। इंटीजर क्या जीरो होगा तो ये माइनस होगा तो क्लॉकवाइज चलना शुरू हो जाएगा, अदरवाइज वो एंटी क्लॉकवाइज चलता रहेगा। एक बात याद रखिएगा जो मैं आपको इंपॉर्टेंट बात बताना चाहूंगा, जनरल सॉल्यूशन दो जगह पे ढूंढा जा सकता है। व्हेन एंगल इज, जैसा कि मैं यहां पे कहने की कोशिश कर रहा हूं कि एक जीरो डिग्री है और एक नॉन जीरो डिग्री है, ठीक है, नॉन जीरो डिग्री। तो इन बातों का ध्यान रखिए। ये हमने जो जनरल सॉल्यूशन किया है for sine is equal to zero, ठीक है, या मैं इसको दूसरी तरह से बोलूं, when sine alpha is equal to zero, ठीक है, तो जनरल सॉल्यूशन क्या होंगे, तो जनरल सॉल्यूशन होंगे ये, ठीक है। I hope you get it now. और इसके साथ ही हम ये बात भी कर सकते हैं कि when sine alpha is not equal to zero, तब क्या होगा, तब देख लेते हैं। देखिए, उसके लिए एक फॉर्मूला होता है, ठीक है, यहाँ मैं लिखता हूँ when sine alpha is not equal to zero, ठीक है, तो अल्फा की जगह पे आप एक्स वाई रख लीजिए, जो मैंने आपको बताए थे दो एंगल अल्फा बीटा, उन्हें एक्स वाई भी बोला जा सकता है, कुछ भी बोला जा सकता है, ठीक है। व्हेन, अब देखिएगा ध्यान से, when sine x is equal to sine y, ठीक है, और y is not equal to zero degree, ध्यान दीजिएगा इस बात का। तो हमारे पास सॉल्यूशन क्या होता है, तो होता है x is equal to n pi plus minus one raise to power n y, और y कौन सा, ये वाला एंगल। इस बात का स्पेशल ध्यान रखिएगा। और मैं आपको बता दूँ, अ, मैं ये मान के चलता हूँ कि आपको इसका ज्यादा कुछ समझ नहीं आ रहा, लेकिन जब हम क्वेश्चंस करेंगे तो आपको ये सारा कुछ समझ में आ जाएगा, I am sure about it. जैसा कि अभी हम करेंगे एग्जाम्पल नंबर ट्वेंटी, और आप उसमें देखिएगा कि हम क्या-क्या कर रहे हैं। ये देखिए, मैं एग्जाम्पल नंबर ट्वेंटी की स्टेटमेंट लिखता हूँ, आप अपनी अपनी बुक्स में देख लीजिए। एग्जाम्पल नंबर ट्वेंटी क्या है, साइन, ठीक है, अच्छा तो इसका मतलब क्या है, माइनस का है, तो इसका मतलब थर्ड या फोर्थ क्वाड्रेंट, ठीक है। तो देखिएगा बहुत ध्यान से हम क्या कर रहे हैं, sine x is equal to sine minus sine pi by three, लेकिन मुझे तो थर्ड क्वाड्रेंट में जाना है, इसलिए पाई प्लस कर, आ, करना पड़ेगा। Sine x is equal to sine pi plus pi by three, ठीक है, और two pi minus pi by three भी कर सकते थे प्रिंसिपल सॉल्यूशन के लिए, लेकिन उसकी जरूरत नहीं होती। हमें जब भी जनरल सॉल्यूशन निकालना है तो हमें फर्स्ट एंगल ढूंढना होता है, तो फर्स्ट एंगल यही है, sine x is equal to sine four pi by three, so x is equal to four pi by three. अगर प्रिंसिपल सॉल्यूशन और जनरल सॉल्यूशन दोनों बोला है तो प्रिंसिपल सॉल्यूशन के लिए लिख लेते sine two pi minus pi by three, तो six five pi by three भी हो जाता है ये, ठीक है। ये प्रिंसिपल सॉल्यूशन है सिर्फ, इसकी और कोई जरूरत नहीं है। जनरल सॉल्यूशन में ये एंगल यूज होगा हमारे पास। अब जनरल सॉल्यूशन हमारे पास क्या है, now general solution for x is, ठीक है, ध्यान से देखेंगे अब हम, x is, और, और ये वाला जो एंगल है, अगर ये x है तो ये वाला जो एंगल है ये y हो जाएगा, ठीक है, बस इतना ध्यान रखिएगा। तो फॉर्मूला क्या था, n pi plus minus one raise to power n into y, और y क्या है, four by three pi, where n belongs to z। It's very simple.
ठीक है, ये सिंपल है, काफी सिंपल है और हो भी गया है। अब हम बात करेंगे when cos x is equal to pi, ठीक है, ध्यान दीजिए, पाई कह रहा हूं जीरो, इसको क्लोज कर देते हैं। अब साइन हमारा हो गया, साइन था, अ, इसका जनरल सॉल्यूशन व्हेन, पहले मैं इसको रिवाइज कर देता हूं। When sine x is equal to zero तो x is equal to हो जाएगा n pi. When sine x is equal to sine y तो x हो जाएगा, ठीक है, n pi plus minus one raise to power n, uh, y, ये हो जाएगा। ये दो चीजें ही हमने की हैं, ठीक है। इसके बाद अब हम कर लेंगे कॉस, क्लोज कर दें, cos x is equal to zero, cos x is equal to zero, ध्यान दीजिएगा, थोड़ा सा आपको ओवरव्यू दे रहा हूं। Cos x is equal to zero किस पे होता है, पाई बाय टू पे, कॉस नाइन्टी पे होता है, ठीक है। तो मैंने आपको बताया था कि इसका जनरल सॉल्यूशन जो है वो अलग से आता है जीरो वाले का। अब आप ये देखिए कि इधर गया तो जीरो, इधर आया तो जीरो, यानी पाई बाय टू पे भी zero, three pi by two पे भी जीरो, रोटेशन की बात होनी शुरू हो जाएगी, ठीक है, सारी रोटेशंस की बात शुरू हो जाएगी। और अगर ऐसा होता है तो देखिए रोटेशंस क्या आएंगी, पहले तो मैं आपको बता देता हूं, cos x is equal to cos pi by two, ठीक है, अगर कॉस, अ, पाई बाय टू पे है तो थ्री पाई बाय टू पे भी है, एंड फिर फाइव पाई बाय टू पे भी है, और चलती रहेगी ये कहानी। तो इसका हम एक जनरल सॉल्यूशन बना लेते हैं। जनरल सॉल्यूशन क्या होगा, two n plus one pi by two where n belongs to Z, ठीक है। टू एन क्यों है, क्योंकि ये ऑड मल्टीपल्स आने शुरू हो जाएंगे अब जनरल सॉल्यूशन के लिए। I hope that's clear to you. General solutions में ये आ जाएगा। अब जितना मर्जी हम रोटेशंस की बात करी जाए, और इसके बाद अगर आप देखेंगे और बड़े ध्यान से देखिएगा कि अगर ये जीरो के इक्वल नहीं है, अगर ये सिचुएशन नहीं है, तो यहां पे ये पार्ट वन है, ये पार्ट टू है। When cos x is equal to cos y, अगर cos x और cos y equal हैं तो क्या आएगा हमारे पास, ठीक है, वो देखते हैं, बहुत ध्यान से देखेंगे। इसका फॉर्मूला है x is equal to two n pi plus minus और ये वाला y, where n belongs to z, ठीक है। I hope ये चीज भी ठीक है आपके लिए। एक और क्वेश्चन करते हैं और आपको और भी क्लियर होगा। एग्जाम्पल नंबर ट्वेंटी फर्स्ट करते हैं, बड़ी सिंपल सी एग्जाम्पल है, ठीक है। तो देखते हैं एग्जाम्पल नंबर ट्वेंटी फर्स्ट। उन्होंने बोला है cos x निकाल दो is equal to one by two. एक बात का और ध्यान रखिएगा कि जब उन्होंने सॉल्व बोला है ठीक है, तो इक्वेशंस को हम सॉल्व करते हैं। तो सॉल्व बोला है तो इसका मतलब ही ये है कि हमें प्रिंसिपल सॉल्यूशन या फिर जनरल सॉल्यूशन की बात करनी है। समझ गए आप? तो आप ये देखिए, निकालते हैं जी, cos x is equal to cos pi by three, positive है, वैसे तो थ-, अ, फर्स्ट और फोर्थ में है, लेकिन हमें तो प्रिंसिपल सॉल्यूशन निकालने के लिए सिर्फ फर्स्ट, अ, अपने छोटे एंगल की जरूरत होती है जो कि फर्स्ट क्वाड्रेंट में आएगा। तो x is equal to, therefore general solution x is equal to two n pi plus minus pi by three, और मैंने आपको बताया कि ये, अ, y होता है, where n belongs to z। ये लिखना जरूरी है आपके लिए। I hope ये भी क्लियर है। देखिए कितना सिंपल है सारा कुछ, हमें ट्रिग्नोमेट्री आनी चाहिए और कोई इसमें तीन पाँच नहीं है। I hope that's clear to you. चलिए फटाफट से अगले पेज पर चलते हैं और देखते हैं कि और क्या-क्या है हमारे लिए इस टॉपिक में। लीजिए जी, बात करते हैं अब हम टैन की, कि अगर tan x is equal to zero है तो हमें पता है कि tan x is equal to tan zero पे ज़ीरो होगा, उसके बाद पाई पे ज़ीरो होगा, उसके बाद टू पाई पे ज़ीरो होगा, एंड, uh, सागा कंटिन्यूस। तो इसका मतलब जनरल सॉल्यूशन जो आ जाएगा वो आएगा x is equal to n pi, ठीक है, where n belongs to z। Tan का इतना ही हिसाब है, ठीक है। अब देखते हैं और क्या है इसमें। अच्छा, इस बात का खास ख्याल रखिएगा कि जो tan theta के जनरल सॉल्यूशंस होते हैं वो सिर्फ डिफाइन होते हैं इवन मल्टीपल्स के लिए, ठीक है। मैं JEE स्टूडेंट्स के लिए एक सेपरेट वीडियो बनाऊँगा जिसमें पूरी डेरिवेशंस बताई जाएँगी, ठीक है, and with the help of graph बताई जाएँगी वो, तो आपको काफी सारी चीजें उसमें क्लियर हो जाएँगी। लेकिन, अ, जिन बच्चों को JEE वगैरह नहीं देना तो उनको इतनी डेप्थ की जरूरत नहीं है, वो इस चीज को समझ सकते हैं कि जो जनरल सॉल्यूशन होते हैं हमारे वो इवन मल्टीपल्स के लिए डिफाइन नहीं होते हैं। मैं आपको छोटा सा आइडिया दे देता हूं क्यों नहीं होते हैं, क्योंकि tan 0 पे 0 होता है और tan 90 पे not defined होता है, ठीक है, इसलिए, और 90 क्या है, ऑड मल्टीपल है, तो इवन मल्टीपल्स के लिए डिफाइंड हैं वैल्यूज, ऑड मल्टीपल्स के लिए डिफाइंड नहीं है जनरल सॉल्यूशन, ठीक है। शायद मैंने पीछे, अ, इसका उल्टा बोल दिया, पर ये बात ठीक है कि ऑड मल्टीपल्स के लिए सॉल्यूशंस डिफाइंड नहीं है, जबकि इवन मल्टीपल्स के लिए डिफाइंड है।
तो तीन ही चीजें होती हैं, साइन कॉस एंड टेन, बाकी तीन तो इनके उल्टे होते हैं, ठीक है। अब हम करते हैं एग्जाम्पल नंबर 22। ये थोड़े से कुछ चीजें थी जिनका हमें ध्यान रखना है। फॉर्मूले तो नहीं मैं बोल सकता एग्जैक्टली, पर हाँ ध्यान जरूर रखना है। फॉर्मूले तो जो करके आ गए 3.3 में वही हैं। हाउएवर चलिए करें अब, लेट्स डू इट। क्वेश्चन है हमारे पास, सॉल्व कीजिए tan x is equal to minus cot x plus pi by three, cot है, ठीक है जी। तो करते हैं जी बात। अब सबसे पहले तो हमें यह पता होना चाहिए कि ये और ये सेम होने चाहिए। अब ध्यान देंगे हम, अगर इस पूरे को मैं थीटा मान लेता हूं, थोड़ा सा रफ काम करते हैं, तो minus cot theta is equal to, minus को दो मिनट के लिए भूल जाइए, तो टेन नाइन्टी माइनस थीटा होता है। टेन नाइन्टी माइनस थीटा क्या होता है, कॉट थीटा, ठीक है। सो अब देखिए कि tan two x is equal to minus बाहर ही है अभी, टेन नाइन्टी क्या है, pi by two minus x plus pi by three, और इसको मैं ऐसे करके लिख लेता हूं। तो ये क्या आ जाएगा हमारे पास, इन दोनों को जब मैं ऐड करूंगा, tan two x is equal to minus tan pi upon two plus pi by three is equal to five pi by six आ जाएगा, फाइव पाई बाय सिक्स, और यहां माइनस हुआ था, हम्म, तो देख लेते हैं इसे एक मिनट, ये शायद क्योंकि ये तो फिर फर्स्ट क्वाड्रेंट में चला जाएगा ना, तो गड़बड़ हो जाएगी। इसको दोबारा करते हैं, minus cot theta is equal to tan ninety plus theta, तो ये माइनस कॉट थीटा आ जाएगा। इसका मतलब ये पूरा चेंज हो जाएगा, tan two x is equal to, तो माइनस कॉट थीटा को हटा के अब मैं क्या लिख सकता हूं, टेन नाइन्टी प्लस थीटा, तो थीटा क्या आएगा हमारे पास, x plus pi by three, अब आ गया, ठीक है। So tan two x is equal to tan five pi by six plus x आ जाएगा, टेन टेन निकल जाएंगे, two x is equal to five pi by six plus x आ जाएगा। आई होप ये चीज आपको क्लियर है, ठीक है। अच्छा, अब आप ये देखिए कि ये वाला x इधर आ जाएगा, two x minus x is equal to five pi by six आ जाएगा, x is equal to five pi by six आ जाएगा, और अगर ये x है और ये y है तो जनरल सॉल्यूशन क्या हो गए, जनरल सॉल्यूशन हो गए x is equal to n pi plus y होता है, और y क्या है, five pi by six where n belongs to Z है। हो गई कहानी पूरी हमारी, यही करना था हमें। देखिए कितना आसान है। चलिए जी नेक्स्ट पेज पर चलते हैं और एग्जाम्पल नंबर 23 करते हैं with the help of such helping hands, I mean फॉर्मूले। तो एग्जाम्पल नंबर 23 ये है जी, ठीक है, और उसने बोला है कि सॉल्व कर दीजिए, मतलब प्रिंसिपल और जनरल सॉल्यूशन निकाल दीजिए। ये हम एक्सरसाइज 3.3 में करके आए हैं कि इनको, अ, रीराइट कर लेते हैं। साइन सिक्स एक्स बड़ा एंगल पहले, छोटा एंगल बाद में, क्योंकि छः प्लस दो आठ डिवाइडेड बाय टू फोर हो जाएगा, तो इसको बाद में कंसिडर करेंगे, ठीक है। Using sine A plus sine B is equal to two sine A plus B by two cos A minus B by two, तो two sine A plus B by two cos A minus B by two minus sine four x is equal to zero. Sine four x common आ गया, two cos two x minus one is equal to zero आ जाएगा, है ना, कोई परेशानी है नहीं। अच्छा, जैसे ही ये प्रोडक्ट में आया हम इसे चेंज कर देंगे, therefore sine four x is equal to zero और two cos two x minus one is equal to zero. ध्यान दीजिएगा यहां पे, now considering sine four x is equal to zero, तो जनरल सॉल्यूशन क्या है, sine four x, uh, four x is equal to n pi आ जाएगा, where n belongs to Z आ जाएगा, ठीक है। फॉर्मूला होता है ना, when N belongs to, uh, uh, अपना जेड और, uh, sine x is equal to zero, तो sine x is equal to, uh, zero है तो एन पाई आ जाता है उसका जनरल सॉल्यूशन, ठीक है। तो एक्स क्या आ जाएगा, n pi upon four where n belongs to Z. ये एक जनरल सॉल्यूशन आ गया एक्स का। अब एक्स की एक और वैल्यू ढूंढते हैं। Now considering क्या है जी, two cos two x minus one is equal to zero, ठीक है, बड़ी अच्छी बात है। तो cos two x is equal to one by two, it implies to बिल्कुल ठीक है जी। तो ये क्या आ जाएगा, cos two x is equal to cos pi by three आ जाएगा, प्रिंसिपल सॉल्यूशन आ गया, two x is equal to pi by three, ठीक है। लेकिन हमें प्रिंसिपल नहीं देखना, हमें तो जनरल सॉल्यूशन देखना है। तो जनरल सॉल्यूशन क्या होगा, two x is equal to two n pi plus minus y होता है, वाई क्या है, पाई बाय थ्री, ठीक है। अब क्योंकि हमें तो सिर्फ एक्स की वैल्यू चाहिए होती है, तो x is equal to n pi plus minus pi by six आ जाएगा, where n belongs to Z आ जाएगा। ये एक और हमारे पास सॉल्यूशन आ गया, तो ये दो सॉल्यूशन आ गए हमारे पास, एक ये है और एक ये। I hope ये दोनों सॉल्यूशन क्लियर है कि नहीं है, ठीक है ना। तो ये सारी चीजें हमारे पास हैं, यहाँ पे हम फाइनली लिख भी सकते हैं, therefore x is equal to n pi by four और n pi plus minus pi by six where n belongs to Z. ये दोनों ही एंगल्स के लिए, ठीक है, दोनों ही वैल्यूज ऑफ एक्स के लिए ये सिचुएशन ट्रू हो जाएगी, ठीक है। सो I hope आपको ये समझ आ गया होगा। अब करते हैं हम example number 24, the last example before the exercise begins, ठीक है। तो चलिए अगले पेज पर चलते हैं। तो let's move it. Two cos square x plus three sine x is equal to zero, three है ये। तो करें जी, यहाँ साइन है, यहाँ कॉस है, ये इजीली चेंज हो सकता है। One minus sine square x plus three sine x is equal to zero, two minus two sine square x plus three sine x is equal to zero. ओहो, अब क्या करें, हम्म, ऐसा करते हैं कि इस सारे को इधर ले जाते हैं ताकि ये पॉजिटिव बन जाए। Two sine square x, minus से मल्टीप्लाई कर रहा हूं, कुछ नहीं कर रहा मैं, minus three sine x minus two is equal to zero, और माइनस इधर जाके, अ, जीरो ही बन गया। यहाँ पे अब क्वाड्रेटिक इक्वेशन लग सकती है हमारे पास, टू टू ज़ा फोर, तो ये आ जाएगा two sine square x minus, Four sine x plus sine x minus two is equal to zero. ठीक है जी, टू साइन एक्स कॉमन आ जाएगा, sine x minus two plus one common आ जाएगा, sine x minus two is equal to zero आ जाएगा। ठीक है, यहाँ पे आप देखिए कि टू साइन एक्स हो, two sine x plus one और sine x minus two is equal to zero आ जाएगा। यहाँ पे मैं लिखूँगा sine x minus two is equal to zero, sine is equal, sine x is equal to two rejecting, because sine की वैल्यू तो टू कभी हो ही नहीं सकती। ठीक है, यहाँ हम रीजन दे देंगे, because maximum value of sine theta for theta belongs to R, for any theta कहने का ये मतलब है इज वन, ये मैक्सिमम है। ठीक है, और मिनिमम भी माइनस वन होती है, तो ये नहीं लिख सकते हम, पॉजिटिव वैल्यू में तो वन ही मैक्सिमम है ना, तो यहाँ पॉजिटिव था। Now two sine x plus one is equal to zero, sine x is equal to minus one by two हो जाएगा, नेगेटिव एंगल आ गया, यानी थर्ड क्वाड्रेंट या फिर फोर्थ क्वाड्रेंट आ गया। साइन ये थर्टी डिग्री यानी pi plus pi by three आ गया, एक्स इज इक्वल टू, ठीक है, वो क्या होता है, n pi plus minus one raise to power n y, तो ये सारा कुछ क्या आ गया, वाई आ गया। एक बार लिख लेता हूं मैं, sine x is equal to sine four pi by three आ जाएगा। ठीक है, आ, तो ये ठीक है हमारे पास। ओके, अरे ये पाई बाय, ये तो थर्टी डिग्री है ना, तो पाई बाय सिक्स आना चाहिए, तो ये आ जाएगा सेवन पाई बाय सिक्स। मैं दोबारा लिख लेता हूँ, अभी गड़बड़ हो जानी थी। Sine x is equal to sine seven pi by six. So हमारा जनरल सॉल्यूशन क्या आ जाएगा फिर, x is equal to n pi plus minus one raise to power n y. Y क्या है, seven pi by six, where n belongs to Z आ जाएगा, and that is our answer. ठीक है, so exercise 3.4 is your homework, only 9 questions are there, तो बड़े ही आसान है, आप आराम से कीजिएगा इनको, कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको। Till then wish you a blessed day ahead. Thank you, bye bye.